हेलो दोस्तों, welcome to electronic study. स्वागत है सभी का इलेक्ट्रॉनिक स्टडी यूट्यूब चैनल पर। यहाँ पर 26 मार्च 2020 के Current Affairs के कुछ क्वेश्चंस के बारे में हम बात करेंगे डेली Current Affairs के तहत सुबह छः बजे प्रतिदिन राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय समसामयिकी को भी लेकर के चलेंगे। इसकी PDF Files आपको मिल जाएंगी। यहाँ पर Join Our Telegram Channel आपका यहाँ पर जो लिखा हुआ है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको टेलीग्राम चैनल की लिंक मिल जाएगी, तो वहाँ से भी आप जुड़ करके PDF Files का लाभ उठा सकते हैं, उसको डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी इंस्टाग्राम पर भी आप मुझे फॉलो ज़रूर ज़रूर करें। ये आईडीज़ आपकी जो है यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे। और जो नए हैं प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें अपने आप को अपडेटेड रखने के लिए, यहाँ पर ऐसे ही Videos तक अपनी पहुँच बनाने के लिए। फेसबुक पेज भी आप यहाँ पर लाइक कर सकते हो, इलेक्ट्रॉनिक स्टडी के नाम से है। पहला सवाल यहाँ पर लिखा हुआ है कि हाल ही में आईसीएमआर ने किस बीमारी के इलाज के लिए यहाँ पर हाइड्रोक्सी क्लोरोक्विन नामक दवा को प्रयोग करने की सिफारिश की है? निमोनिया, मलेरिया है, थायराइड है इसमें, या कोविड नाइन्टीन। अगर मैं बात करूँ यहाँ पे आईसीएमआर यानी कि Indian Council of Medical Research की अगर बात की जाए तो उसने कोरोना वायरस के इलाज के लिए हाइड्रोक्सी क्लोरोक्विन नामक दवा को प्रयोग करने की सिफारिश की है। इसके लिए एक राष्ट्रीय कार्यबल का गठन भी किया गया है। तो ऐसे में उन्होंने, चूँकि आप सभी को पता है कि अभी इसका कोई एक इलाज नहीं मिल सका है, अगर आप बात करते हो कोविड नाइन्टीन को लेकर या कोरोना वायरस को लेकर के, तो ऐसे में भी आईसीएमआर ने एक दवा जो है बनाई है और उसका नाम आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे हाइड्रो हाइड्रोक्सी क्लोरोक्विन करके। आगे बढ़ते हैं, इसमें निम्न में से शहीद दिवस कब मनाया जाता है? इक्कीस मार्च है, बाईस मार्च है, तेईस मार्च और चौबीस मार्च। भारत में तेईस मार्च को शहीद दिवस के रूप में मनाया जाता है क्योंकि चौबीस मार्च उन्नीस सौ इकतीस को ही अंग्रेजों द्वारा भारत के तीन महान स्वतंत्रता सेनानियों भगत सिंह, राजदेव और सुखदेव को, राजगुरु और सुखदेव को जो है फांसी दी गई थी। आपको मैं बता दूं यहाँ पर तेईस मार्च की ही डेट थी जिसमें घोषणा हुई थी, कहा गया था कि इन तीनों लोगों को, तीनों क्रांतिकारियों को, भगत सिंह, सुखदेव और राजगुरु को फांसी दी जाएगी। आपको मैं बता दूं इसके बाद जो अधिवेशन हुआ था आपका दिसंबर उन्नीस सौ इकतीस में कांग्रेस का, उसी में गांधी जी ने कहा था कि गांधी मर सकता है लेकिन गांधीवाद नहीं। ये स्टेटमेंट भी उनका आया था जब ये कहा गया था कि आप चाहते तो इन तीनों को, जो क्रांतिकारी थे हमारे, उन्हें आप बचा सकते थे। तो ऐसे में गांधी ने, गांधी जी ने कहा कि हम अहिंसा को लेकर के चलते हैं और उन्होंने ये कहा कि गांधी मर सकता है लेकिन गांधीवाद नहीं मर सकता।
Gandhi may die but Gandhism never, ये उन्होंने ही बोला था। आगे चलते हैं, इसमें निम्न में से कहाँ पर भारत की पहली हाइपरलूप पॉड प्रतियोगिता का आयोजन किया जाएगा? आईआईटी मद्रास है, दिल्ली है, गुवाहाटी है या बॉम्बे है? अगर मैं बात करूँ यहाँ पे पहले हाइपरलूप पॉड प्रतियोगिता का आयोजन आईआईटी मद्रास में किया जाएगा। यह आयोजन जुलाई 2020 में हाँ, किया जाएगा। लिखा है इसमें महाराष्ट्र सरकार ने पुणे और मुंबई के बीच पहली हाइपरलूप लाइन बनाने की घोषणा के बाद किया है। निम्न में से कोविड नाइन्टीन के चलते कर्फ्यू लगाने वाला पहला राज्य कौन सा बना है? मैंने आपसे सवाल भी पूछा था, सवाल दिया था। तो अगर आप बात करते हो कर्फ्यू लगाने को लेकर के, एक आपकी स्थिति होती है लॉकडाउन की और एक स्थिति होती है कर्फ्यू की, दोनों ही चीज़ें अलग हैं, ठीक है जी। तो लॉकडाउन में क्या है कि आप जो ज़रूरी चीज़ें हैं, जब आप बात करते हो दवाओं को लेकर के, आप अपने राशन को लेकर के बात करो, खाने पीने की जो चीज़ें हैं उसके लिए आप निकल सकते हो, एक टाइम दिया जाता है पर डे के हिसाब से आप आप निकल रहे हो, कोई दिक्कत नहीं है, आप अपने हिसाब से भी निकल रहे हो तो। लेकिन कर्फ्यू में पूरा पुलिस के सेना के हाथ में होता है और ऐसे में आप बिल्कुल से बाहर नहीं निकल सकते। एक दो दिन तीन दिन जब वहाँ पर हो सकता है दो से तीन घंटे की कर्फ्यू में ढील दी जाए, तब आप अपनी चीज़ों को खरीद सकते हो। तो कर्फ्यू और थोड़ा एक एडवांस कह सकते हो ऐसे उसमें है कि आपको बाहर निकलने को लेकर के जो है, अगर आप बात करते हो, और जो लॉकडाउन है उससे पहले की स्थिति आपकी होती है। इसमें आप देख पा रहे होंगे पंजाब सरकार ने कोविड नाइन्टीन के चलते पूरे राज्य में कर्फ्यू लगाने की घोषणा की है। पंजाब ऐसा करने वाला पहला राज्य बन गया है। और आपको मैं बता दूं यहाँ पर जो चूँकि मुख्यमंत्री और राज्यपाल का नाम भी लिखा हुआ है जो आप पढ़ पा रहे होंगे, इसके अलावा और सारे स्टेट्स हैं, आप दिल्ली की बात करो, आप महाराष्ट्र की बात करो, ऐसे में वहाँ पर भी कर्फ्यू लगाया गया है। आरबीआई ने यहाँ पर लिखा हुआ है रुपए की परिवर्तित दर रेपो है, यहाँ पर नेपो नीलामी करने की घोषणा की है। यहाँ पर अगर आप बात करते हो तो ऐसे में चूंकि ये रेपो रेट की यहाँ पर बात हो रही है, परिवर्तित दर रेपो की नीलामी की बात की तो कितने करोड़, कितने लाख करोड़ रुपए की बात की है, तो वो है एक लाख करोड़ रुपए की, ठीक है जी। तो आप यहाँ पर चूँकि कोरोना वायरस चलते ये जो है आपका जो फैसला है वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा लिया गया है। किसने? मसीहा Modi a great tale of expectation नामक पुस्तक का विमोचन किया है। अरुंधति रॉय, सलमान रुश्दी, चेतन भगत या फिर तवलीन सिंह। आपको मैं बता दूं यहाँ पर जो आपका करेक्ट आंसर है वो आपका डी आएगा। इसमें लिखा हाल ही में भारत के मशहूर पत्रकार और लेखक तवलीन सिंह ने मसीहा Modi a great tale of expectation नामक पुस्तक का विमोचन किया है। आगे बढ़ते हैं इसमें हम।
हाल ही में महान भारतीय फुटबॉलर पी के बनर्जी का निधन हुआ है। वो कितने वर्ष की आयु में उनका निधन हुआ है वो यहाँ पर पूछा है। 65 है, 73 है, 80 या फिर 83। आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे ये हैं पी के बनर्जी महोदय, इनकी पिक फोटो आप देख पा रहे होंगे। अगर मैं बात करूँ तो इनकी जो इनका जो निधन हुआ है वो 21 मार्च को हुआ है, तिरासी वर्ष की आयु में। विश्व बैंक के साथ में राज्य में जल प्रबंधन और कृषि व्यवस्था के लिए 80 मिलियन डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। उड़ीसा, हिमाचल प्रदेश, पंजाब या फिर हरियाणा। तो हिमाचल प्रदेश ने ये किया है और हिमाचल प्रदेश की कुछ डिटेल भी मैंने आपको यहाँ पर दे रखी है कि उत्तर पश्चिमी भारत का एक राज्य है जो क्षेत्रफल है वो है छप्पन हज़ार लगभग किलोमीटर स्क्वायर में फैला हुआ है। उत्तर में जम्मू कश्मीर में है, लद्दाख है, अलग अलग आपके पश्चिम में क्या है आपका, पूर्व में और दक्षिण में सब मैंने बताया हुआ है इसमें। हिमाचल प्रदेश का जो शाब्दिक अर्थ है वो यहाँ पर लिखा है बर्फीले पहाड़ों का प्रांत, और इसे हम देवभूमि भी कहते हैं। आगे बढ़ते हैं इसमें, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे हिमाचल प्रदेश का जो मैप है वो भी मैंने आपको दिखाया हुआ है। आपको यहाँ पर अमृतसर दिख रहा होगा और यहाँ पर चंडीगढ़ है आपका पंजाब से जुड़ा हुआ। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। फेसबुक निम्नलिखित में से किस नाम से भारत में सी एस आर पहल की शुरुआत की है? उन्नति, नियति, प्रगति या आरंभ। ये नाम है प्रगति का। बहुत अच्छी तरीके से नाम को ध्यान में रखिएगा। आगे बढ़ते हैं इसमें, किस दिन विश्व निद्रा दिवस 2020 मनाया जा रहा है? 10, 11, 12 या फिर 13 मार्च को। तो ये जो निद्रा दिवस की जब आप बात करते हो ये 13 मार्च 2020 या 13 मार्च को ही सेलिब्रेट किया जाता है, मनाया जाता है। घरेलू क्रिकेट के तेंदुलकर कहे जाने वाले किस खिलाड़ी ने हाल ही में क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास लेने की घोषणा की है? अजीत रहाणे, वसीम जाफर, सुबोध कांत हैं या फिर अमरेश सहाय हैं। तो वसीम जाफर हैं जिन्होंने सभी फॉर्मेट से जो है संन्यास लेने की घोषणा की है। हाल ही में किस देश के संसद द्वारा पारित प्रस्ताव के अनुसार वहां के राष्ट्रपति 2036 तक पद पर बने रह सकते हैं? जी हाँ, आपको पता है आपके यहाँ 5 साल पे चेंज हो रहा है, बदल रहे हैं, लेकिन वहाँ पर 2036 तक पद पर बने रह सकते हैं। तो वो देश है रूस। और यहाँ पर कुछ डिटेल भी मैंने आपको दी है कि पूर्वी यूरोप और उत्तरी एशिया में स्थित एक विशाल आकार वाला देश है आपका ये। कुल कितने किलोमीटर स्क्वायर में फैला हुआ है? तो ये जो डिजिट लिखी है वो मैं आपको बताए दे रहा हूँ, one seven zero seven five four zero zero. आपको पता है एरिया के हिसाब से सबसे बड़ा है रूस, अगर आप विश्व की बात करते हो। वहीं जनसंख्या के हिसाब से चीन का नाम सबसे आगे आता है। यहाँ पर आप रूस को देख भी पा रहे होंगे मैप में, मैंने बताया हुआ है। यहाँ पर कजाकिस्तान आपका हो गया, मंगोलिया है, ये रहा चीन, और इसी के नीचे आपको जो है भारत देखने को मिलेगा। ठीक है जी, तो आप जब इंडिया से निकलोगे, इधर चाइना, ठीक है, इधर से होकर के मंगोलिया और फिर यहाँ पर रसिया देख रहे हो आप कहाँ से कहाँ तक फैला हुआ है। और इसी के ऊपर है आपका आर्कटिक ओशियन यहाँ पे।
दोस्तों टेलीग्राम चैनल को आप ज़रूर ज्वाइन कर लें जो नए हैं यहाँ पर। PDF फाइल भी इसकी आपको मिलती रहेगी, जो ये चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ, और डेली अपडेट्स भी मैं वहाँ पर दिया करता हूँ। आप यहाँ पर पढ़ पा रहे होंगे कि आकार की दृष्टि से भारत से पाँच गुना से भी अधिक बड़ा है रूस, और यहाँ पर इतना विशाल देश होने के बाद भी रूस की जनसंख्या विश्व में सातवें स्थान पर है, जिसके कारण यहाँ पर लिखा हुआ है रूस का जो जनसंख्या घनत्व है, जो पॉपुलेशन डेंसिटी है, वो सबसे कम है या बहुत कम है। राजधानी यहाँ की मास्को है, यहाँ की जो भाषा है वो रशियन है, रूसी भाषा है। ठीक है जी। बीबीसी द्वारा Indian sports women of the year जो है किससे सम्मानित किया गया है? PV Sindhu, MC Mary Kom, Mansi Joshi हैं यहाँ पर, या फिर दूती चंद। तो पीवी सिंधु को चुना गया है। भारतीय तटरक्षक बल की प्रथम महिला उप महानिरीक्षक हाल ही में किसे नियुक्त किया गया? मोहिनी त्यागी, प्रतिभा सचदेवा, नूपुर कुलश्रेष्ठ या फिर जया त्रिपाठी को। यहाँ पर नूपुर कुलश्रेष्ठ, नूपुर कुलश्रेष्ठ डायरेक्टर, आप यहाँ पर डीआईजी कोस्ट गार्ड आप यहाँ पर देख भी पा रहे होंगे। ठीक है, जब आप तटरक्षक सेवा की बात करते हो कोस्ट गार्ड ऑफ इंडिया, तो ये हैं नूपुर कुलश्रेष्ठ। हाल ही में किस उच्च न्यायालय ने स्पष्ट किया कि न्यायालय में अभियुक्तों का प्रतिनिधित्व करने के लिए करने के विरुद्ध प्रस्ताव पारित करना वकीलों के लिए अनैतिक और गैरकानूनी है? तो इसे भी समझिएगा। और ये है आपका कर्नाटका उच्च न्यायालय के द्वारा ये बताया गया है। आगे देखते हैं, इसमें यहाँ पर आपको कुछ क्वेश्चंस मैं और बता दूं यहीं से। जब आप बात करते हो कि ब्राज़ील ने अपने किस स्टेडियम को ओपन ओपन किया है हॉस्पिटल बनाने के लिए पूरी तरीके से, तो ब्राज़ील का जो स्टेडियम है वो है साओ पालो, और किस लिए किया है आपको बहुत अच्छे तरीके से पता है। इस समय जो कोविड नाइन्टीन के कहर को लेकर के जब आप बात करते हो, आगे अगर मैं आपको बात करूँ यहाँ पर, तो प्रीपेड कार्ड जो एकांशु है, प्रीपेड कार्ड एक एकांशु करके नाम है, वो किसने लॉन्च किया है? तो एकांशु जो लॉन्च किया है वो है आपका करूर वैश्य बैंक। ठीक है, कौन सा बैंक है? करूर वैश्य बैंक है। ठीक है जी। अगर मैं भारत स्टेज सिक्स के एक वाहन की बात करूँ, बी एस सिक्स आप पढ़ते होंगे ना, बी एस फोर के वाहन है, बी एस फाइव के हैं, बी एस सिक्स, तो बी एस सिक्स ईंधन की आपूर्ति करने वाली पहली कंपनी जो है वो आई ओ सी एल बनी है। कौन सी कंपनी है? आई ओ सी एल। भारत का पहला कोविड नाइन्टीन समर्पित हॉस्पिटल किसने मुंबई में बनाया? कोविड नाइन्टीन को समर्पित हॉस्पिटल जो बनाया गया है वो रिलायंस के द्वारा। आपको बहुत अच्छी तरीके से पता होगा, डीजल, पेट्रोल डीजल के दामों में भी उन्होंने ये बोला है कि आपको वो चीज़ें प्रोवाइड की जाएंगी, आपको दिया जाएगा। काफ़ी सारी जो है घोषणाएं, पाँच करोड़ रुपए भी दिए हैं महाराष्ट्र गवर्नमेंट को, और इसके अलावा बाकी बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि रिलायंस के द्वारा इसी कोविड नाइन्टीन के चलते सरकार को दी गई हैं या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को जो है वो दी गई हैं।
विश्व टीबी दिवस, तपेदिक दिवस की जब आप बात करते हो तो 24 मार्च को ये आपका यहाँ पर होगा, या 23 मार्च को होगा, या 22 मार्च को, या फिर 21 मार्च को। ये है आपका क्वेश्चन आपके लिए। तो आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि वर्ल्ड टीबी डे ये आपका कब मनाया जाता है। PDF Files के लिए आप टेलीग्राम चैनल पर ज़रूर जुड़ जाएं। यहाँ पर आपको मैंने बताया भी हुआ है, आप टेलीग्राम चैनल को डाउनलोड करके वहाँ पर सर्च करके इलेक्ट्रॉनिक स्टडी वहाँ से भी जुड़ सकते हो और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक भी डायरेक्ट आपको मिल जाएगी। हम आपसे जल्दी मिलते हैं एक और वीडियो के साथ में। स्क्रीन पर आ रहे हैं आप इन तीन Videos को भी ज़रूर देखें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं जल्दी ही। Thanks for watching.